नमस्कार, हेडलाइंस बिहार देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। आज हमारे साथ बात करने के लिए हैं सकरा विधानसभा क्षेत्र के विधायक लाल बाबू राम। चर्चाएं बहुत तेज है, तमाम प्रत्याशियों के नाम सामने आ रहे हैं, चुनाव काफ़ी नज़दीक है, चुनाव आयोग ने भी ये तय कर दिया है कि चुनाव सही समय पर होगा। कितनी तैयारी में है, बहुत सारे उम्मीदवार हैं जो राजद से भी दावेदारी पेश कर रहे हैं, प्रदेश अध्यक्ष से लालू प्रसाद यादव से और उनके परिवारजनों से मुलाकात कर रहे हैं। क्या कहेंगे, आपकी कितनी तैयारी है?
देखिए, जहाँ तक उम्मीदवारी के सवाल है, सभी उम्मीदवार का स्वागत है। सभी लोग ज़मीन पर आवे और पार्टी को मजबूत करने का प्रयास करें। अब हम कह रहे हैं कि जहाँ तक कि उम्मीदवारी का सवाल है, हम लोग को इतना ही समझ कहना है कि सकरा विधानसभा में राजद इतना मजबूत था और है और रहेगा कि यहाँ पर जो भी टिकट लेके आएगा वो चुनाव जीत के जाएगा और हमारे भावी मुख्यमंत्री तेजस्वी बाबू हैं, उनको एक वोट यहाँ से जीत कर जाएगा, उनको वोट दे करके मुख्यमंत्री बनाने का काम करेंगे। ये हम लोग को सोचना है।
इस बार क्या कुछ जो लक्ष्य है आप रखेंगे? पाँच साल आपको जनता ने मौका दिया, बहुत काम आपने किया, आपने जैसा कि बताया है, और लेकिन कई बड़े आरोप भी जनता ने आप पर लगाया है, तमाम तरह की बातें सामने आई कि ये काम नहीं हुआ, वो काम नहीं हुआ। इस बार क्या कुछ लक्ष्य रखते हैं आप?
देखिए, लो हर उम्मीदवार प्रतिनिधि से लोगों का अपेक्षा होता है कि हमें ये काम होना चाहिए, वो काम होना चाहिए, लेकिन सब संवैधानिक दायरे में बंधा हुआ है। जो हमको सरकार द्वारा मिलता है वो हमको ज़मीन पर उतार देना है। दूसरी बात, मैंने बहुत काम कराने का, जैसे रोड काम कराने का काम किए हैं, पुल भी, बकरी पुल भी बनाने का काम किए हैं, यहाँ भी पुल जो है सो लंबित है, लोहरना पुल है, और कई रोड प्रत्येक पंचायत में चार से पाँच, यहाँ तक कीजिए आपको गौरिहार पंचायत में दस दस रोड भी बनाने का काम किए हैं। तो हमने बहुत काम कराने का प्रयास किए हैं, फिर भी बहुत काम बचा हुआ है, जो आने वाला समय में हम चाहेंगे कि सारे काम को हम करें और जनता के जो हमसे अपेक्षा है उनके अपेक्षा पर उनको खरा उतरने का हम प्रयास करें।
कई लोग नाराज चल रहे हैं, कई क्षेत्र के लोग ये कहते हैं कि विधायक जी पहुंचते नहीं, तो क्या इस नाराजगी का नुकसान नहीं होगा आपको?
देखिए, लोगों को कहना है, आप समाज यहाँ पर दो धारे के धरे दो धारा के लोग हैं, एक बीजेपी के लोग हैं, एक राष्ट्रीय जनता दल के सामाजिक न्याय के लोग हैं, समाजवादी विचारधारा के लोग हैं, धर्मनिरपेक्षवादी के लोग के भी लोग हैं। इनके बीच में जाइए तो कहेंगे कि सकरा विधायक जी हमारे यहाँ आते हैं, मिलते हैं, जुलते हैं, हमारा काम भी करते हैं, मान सम्मान भी देते हैं। लेकिन बीजेपी के साथ जाइएगा तो कहेगा कि पाँच साल में एक बार आए, नहीं आए। तो वो क्या कहते हैं, क्या बोलते हैं, हम उनको पर नहीं जाते हैं। मेरे लोग जो हैं वो क्या बोलते हैं उनकी बात को सुनना है। हम उनकी बात को सुनते हैं, उनकी बात को विश्वास पर खरा उतरने का प्रयास कर रहे हैं।
इस बार कितनी टक्कर होने वाली है, क्या लगता है कितना, मतलब जो इस बार का चुनाव होगा आपके लिए कितना कठिन होगा या कितना आसान हो सकता है?
देखिए, पूरे बिहार में राष्ट्रीय जनता दल का लहर चल रहा है। सभी जाति धर्म के लोग या कोई भी जाति के लोग हो, सभी जाति का नौजवान हो, बूढ़े बुजुर्ग हो, नौजवान साथी हो, सभी लोग एक स्वर में बोल रहे हैं कि बिहार के मुख्यमंत्री तेजस्वी बाबू बनेंगे और दूसरा कोई नहीं है। अभी वही Tejashwi बाबू मुख्यमंत्री सभी लोग बिहार के लोग बनाना चाहते हैं, वो बनेंगे और उनका लहर है, जो भी टिकट लेके आएगा वो उनके लहर में सब जीत जाएगा, राष्ट्रीय जनता दल के सभी उम्मीदवार जीतेंगे।
आपके कई साथी छह छह विधायक जेडीयू में चले गए, उनके लिए क्या कहेंगे, पाला बदल रहे हैं लोग?
देखिए, कुछ लोग को आना जाना लगा रहता है, है ना, चुनाव में इधर से उधर जाते रहते हैं, उससे पार्टी पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। पार्टी नीति सिद्धांत विचार पर और ये तेजस्वी बाबू का जो हमारे संघर्ष है या हमारे राजद सुप्रीमो श्रद्धेय श्री लालू प्रसाद यादव जी का जो पूरे बिहार में उनका जो एक एक गरीब मजदूर पर, एक एक गरीब पर जो जो पंक्ति में जो अंतिम व्यक्ति खड़ा है वहाँ तक उनका विकास पहुँचा है, वहाँ तक उनका ध्यान है और सभी को सुने हैं, सभी को गरीब मजदूर को आवाज़ दिए हैं, हिम्मत दिए हैं, पद और प्रतिष्ठा मान सम्मान दिए हैं और उनका एक एक गरीब के दिल में उनका लालू यादव जी के प्रति जगह है और सभी लोग चाह रहे हैं कि फिर से राष्ट्रीय जनता दल की सरकार बने और तेजस्वी बाबू मुख्यमंत्री बने, तो निश्चित तौर पर वो बनेंगे।
चलिए, धन्यवाद लाल बाबू जी। तो सकरा विधानसभा क्षेत्र के विधायक लाल बाबू राम हैं जिनसे हमने बातचीत की। दावेदार तो कई सामने आ रहे हैं, अब देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ होता है। इन्होंने साफ कह दिया है प्रत्याशी तो ये बनेंगे, क्योंकि ये लगातार पिछले पाँच साल से विधायक हैं और इन्होंने कई काम भी किए हैं, तो लगातार राजद के नेतृत्व की नज़र इन पर है और आने वाले वक्त में क्या कुछ होता है तमाम अपडेट्स हेडलाइंस बिहार आप तक पहुंचा रहा है। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।